को माननीय प्रधानमंत्री जी से संवाद के लिए आमंत्रित करता हूँ।
ये नरेंद्र जी को नरेंद्र का नमस्कार।
माननीय प्रधानमंत्री जी नमस्ते। सबसे पहले हम आपको धन्यवाद देते हैं, हमें आवास प्रदान किया।
आप पति पत्नी दोनों को चश्मा आ गया भाई, इतना कैसे जल्दी जल्दी चश्मा आ गया?
हम सिलाई का काम करते हैं महोदय, इसलिए हमें चश्मा लग गया।
अच्छा अच्छा, सुई धागे के कारण हो गया।
माननीय मुख्यमंत्री जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, जिन्होंने हमें सब
देखिए, पहले बचपन में आंखों की कसरत के लिए दादी माँ घर में कहती थी, चलिए सुई धागा परो करके देखिए तुम्हारी आंख ठीक है कि नहीं है। लेकिन आप तो सुई धागे का काम करते हैं और आपकी दोनों की आंखें चश्मा आ गया। <laughs>
जी श्रीमान। माननीय मुख्यमंत्री
कहिए, तो आज आप नए घर में गृह प्रवेश कर रहे हैं,
जी श्रीमान महोदय।
तो ये कलर किसने बनाया? मकान का कलर किसने तय किया? आपने तय किया कि आपकी पत्नी ने तय किया?
नहीं, ये हमारी धर्मपत्नी ने तय किया है श्रीमान महोदय।
अच्छा, उन्हीं की चलती है।
जी, ये पेंटिंग भी उन्हीं ने बनाई है।
अच्छा, वाह। अच्छा, परिवार में, आस पड़ोस और रिश्ते नाते में इस नया मकान मिला मिला है तो क्या लग रहा है सबको, कैसा माहौल है?
आज पक्का आवास मिलने से श्रीमान मुझे बहुत लाभ हुआ है। आज मेरी समाज में प्रतिष्ठा बढ़ी है। कच्चा मकान होने से मेरी बेटी की सर्प के काटने से मृत्यु हो गई माननीय।
ओहो, क्या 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 हुआ था नरेंद्र जी, क्या हुआ था?
24 दिन के बाद मेरे कच्चे मकान में कच्चे मकान में श्रीमान महोदय मेरी बच्ची की सर्प के काटने से मृत्यु हो गई। 24 दिन के अंतराल में मेरे बेटे की मृत्यु हो गई।
ओहो,
हमारे ऊपर दुखों का पहाड़ टूटा श्रीमान महोदय। कुछ समय के बाद शासन के संबल से मुझे संभलने का अवसर मिला।
हम्म हम्म।
आ, आवास के साथ समृद्ध पर्यावास की 19 योजनाओं के माध्यम से मुझे उभरने का अवसर मिला। माननीय महोदय, मैं सिलाई का काम जानता हूँ, कुछ जमीन का भी टुकड़ा है मेरे पास, एक भैंस भी रखता हूँ। माननीय महोदय से जो आप देश की सेवा के लिए समर्पित हैं, चाहे वो 370 हो या तीन तलाक हो या आवास के माध्यम से गरीब जनते, जनता का सहयोग हो।
तो नरेंद्र जी, नरेंद्र जी, क्या चुनाव चुनाव लड़ने का इरादा है क्या?
मैं जी नहीं सर, नहीं सर, मैं आप
तो आप इतनी सारी बातें बोल रहे हो।
सकता हूँ।
देखिए, ज्योतिरादित्य जी ने सुन लिया है सारा।
वही को मैं बखान कर रहा हूँ सर। नहीं सर, सुनने की बात नहीं है ये, ये कहने की बात है सर।
है,
कह, मेरी पद और मेरा आपसे निवेदन है, आग्रह है माननीय, मेरी धर्मपत्नी से भी जरूर बात करेंगे।
है। जरूर जरूर बताइए, क्या शुभ नाम है आपका?
माननीय प्रधानमंत्री जी नमस्ते। सबसे पहले हम आपको आशीर्वाद देते हैं।
धन्यवाद
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद,
हाँ, हमें हमें माताओं के आशीर्वाद हमारी सबसे बड़ी शक्ति है, और इसलिए आपने
सबसे पहले आपको
धन्यवाद,
सही कहा है, आपके पति जो कह रहे हैं ना वो गलत कह रहे हैं।
धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद।
हर माता का आशीर्वाद मेरी बहुत बड़ी पूंजी है।
निवेदन है,
आपने मेरे को गैस उज्ज्वला के साथ गैस दी है, मेरे को किचन बना है, मेरे को शौचालय भी दिया है। मेरा आग्रह है आपसे, निवेदन है बहुत ज्यादा, मेरे घर पे आमंत्रित आए और मेरे हाथ की चाय और पोहा खाएँ और आप आमंत्रित स्वीकार करने का आप मेरे को हाँ या ना में जवाब दें।
हमें धन्य धन्य करेंगे।
चलिए, आपका निमंत्रण मेरी सर आँखों पर, और मुझे, मैं भी ईश्वर से प्रार्थना करूँगा कि आपके हाथ से भोजन प्राप्त करूँ और ये मौका मेरे नसीब में आ जाए, मेरे लिए वो सबसे खुशी का दिन होगा।
हमको भी इतना धन्य होगा कि हमारा जीवन सफल हो जाएगा।
जी
आज मेरा शायद मुझे माननीय महोदय जो मुझे गम प्रकृति ने दिया, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, वो गम बड़ा था, आज मुझे खुशी बड़ी है।
वाह, मुझे बताया गया है कि इस घर के स्वीकृति पत्र में आपकी पत्नी का भी नाम है और आपका भी नाम है,
जी महोदय।
तो ये कभी मन में नहीं हुआ कि ये पत्नी के नाम पे मकान चला जाएगा तो क्या होगा?
नहीं श्रीमान, मेरे साथ पूर्ण सहयोग रहता है।
अच्छा, चलिए, अच्छा है। इस योजना का एक बहुत बड़ा लक्ष्य हमारी बहनों का सशक्तिकरण भी है। अच्छा, ये बताइए कि आप जो कामकाज करते हैं,
जी।
अब पहले घर की तुलना में इस नए घर में आने के कारण आपका जो खुद का कारोबार है उसमें क्या बदलाव आएगा?
जी। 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 जी, मैंने आजीविका मिशन से जुड़कर समूह का गठन किया, उससे मैंने सिंचाई सिलाई का प्रशिक्षण भी लिया है।
हाँ हाँ,
आज मेरा कारोबार बढ़िया, मेरी दाल रोटी चल रही है उस माध्यम से।
कितनी वहां कितने लोग हैं जो आपके कपड़े बनवाने आते हैं, किस प्रकार के कपड़े बनाते हैं?
पहले मैं गाँव का कपड़ा बनाता था वैसे कस्टमरों का, आज मैं अपने गाँव के बच्चों को अपने बच्चे मानकर गड़बे सिलाई का काम कर रहा हूँ महोदय।
अच्छा, उनके गणवेश बनाते हो?
जी महोदय।
वाह, चलिए फिर तो ये बच्चे जब पढ़कर लिख करके बड़े होंगे तो उनको भी उनका अपना जो बचपन की फोटो देखेंगे तो आपकी याद आएगी।
मेरी पत्नी भी सिलाई का काम करती है मेरे महोदय।
अरे वाह, एक दिन में कितने बना लेते हैं आप?
एक दिन में अभी तो आठ दस कपड़े बनाती हैं सर।
हाँ हाँ। तो आपकी दोनों की कोई ट्रेनिंग हुई थी क्या?
धीरे धीरे मैंने समूह जी।
कहाँ हुई ट्रेनिंग?
आजीविका मिशन के तहत जिला पंचायत में श्रीमान महोदय।
अच्छा, कितने दिन गए उस ट्रेनिंग में?
आठ दिन ट्रेनिंग ली, चूँकि मैं इस काम को जानता हूँ, मेरा ये पैतृक काम है सर।
हम्म हम्म। चलिए नरेंद्र जी और अनीता जी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आपको प्रधानमंत्री आवास योजना से अपना पक्का घर और आजीविका मिशन से रोजगार का कौशल, दोनों का लाभ मिला है। केंद्र सरकार और मध्य प्रदेश सरकार दोनों का यही लक्ष्य है कि सरकार की सभी योजनाओं का लाभ सभी गरीब से गरीब परिवार तक पहुँचे, ताकि हमारा गाँव और हमारा गरीब भी आत्मनिर्भर बने और देश भी आत्मनिर्भर बन सके।